नमस्कार साथियों, Hamar Krishi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में हम धान में होने वाली महत्वपूर्ण बीमारियों के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे धान में लगने वाले झुलसन रोग के बारे में, जीवाणु झुलसन के बारे में, भूरा धब्बा रोग के बारे में, शीथ ब्लाइट के बारे में, शीथ रॉट के बारे में, rice टुंगरो डिजीज़ के बारे में और खैरा बीमारी के बारे में। साथियों, इन सभी बीमारियों के बारे में पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं rice ब्लास्ट या धान के झुलसन रोग के बारे में। इसके लक्षण तीन अलग-अलग अवस्थाओं में आता है, इसीलिए इस बीमारी के तीन अलग-अलग नाम हैं। सबसे पहला नाम है पत्ती में झुलसन या फिर लीफ ब्लास्ट। अगला है नोड ब्लास्ट या गांठों में झुलसन और आखिरी है नेक ब्लास्ट या गले में झुलसन। जो धान की बालियां होती हैं वहाँ पर एक गांठ होता है। अगर इस गांठ में इस प्रकार से बीमारी आती है तो इसे नेक ब्लास्ट कहते हैं। साथियों, इन सभी लक्षण के बारे में हम एक-एक करके थोड़ा डिटेल में देखते हैं। सबसे पहला है पत्ती में झुलसन। पत्ती में हमें इस प्रकार से आँख की आकृति का धब्बा दिखाई देता है और ये जो धब्बे होते हैं उसका केंद्र का रंग हल्का सफ़ेद रंग का होता है और इसके चारों तरफ का रंग इस प्रकार से भूरे रंग का होता है और इस प्रकार के धब्बे एक पत्ती में बहुत सारे आ सकते हैं और अगर लंबे समय तक बीमारी के लिए अनुकूल अवस्था बनी रही तो इस प्रकार के धब्बे पूरी पत्तियों में आते हैं और धीरे-धीरे यह पत्ता मर जाता है। दूसरा है नोड ब्लास्ट। धान के तने में इस प्रकार से गांठ बना होता है और यहाँ से पत्तियाँ बाहर आती हैं। वहीं पर जब बीमारी आती है तो इस प्रकार से भूरा और काले रंग का हो जाता है। धीरे-धीरे यह बीमारी ऊपर और नीचे तरफ बढ़ती है, जिसके कारण से यहाँ का तना कमज़ोर हो जाता है और यह टूट के लटक जाता है। तीसरा है नेक ब्लास्ट। यह बीमारी आखिरी अवस्था में आती है और इस समय जहाँ पर बाली आती है वहाँ पर भी एक गांठ होता है। उस गांठ में इस प्रकार से भूरे या काले रंग के धब्बे बनते हैं और ये ऊपर और नीचे तरफ बढ़ते हैं, जिसके कारण से बाली में ऊपर की तरफ भोजन नहीं पहुंच पाता और ऊपर की बाली मर जाती है। सबसे ज़्यादा नुकसान हमें नेक ब्लास्ट के कारण होता है, इसीलिए ब्लास्ट डिजीज़ को समय पे कंट्रोल करना बहुत ही आवश्यक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो बाली है वह पूरी तरीके से मर चुकी है और इसमें एक भी दाना नहीं बना है। इसीलिए इस बीमारी से नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। साथियों, अब हम बात करते हैं इसके रोग कारक के बारे में। यह बीमारी एक कवक से होती है और कवक का नाम है मैग्नापोर्थी ओराइजी। और इसके जो कोनिडिया होते हैं, जिसके कारण से यह बीमारी फैलती है, वह कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है और ये बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। ये जो फोटो है यह सूक्ष्मदर्शी से लिया गया है। अब हम बात करते हैं रोग कारक कहाँ-कहाँ उपस्थित होते हैं। साथियों, तो ये रोग कारक मिट्टी में, बीज में या घास में उपस्थित हो सकते हैं। अगर ये मिट्टी में होंगे तो भी जब अगली बार हम फसल लगाएंगे तो वहाँ तो ये मिट्टी से उड़कर पत्ते में आएंगे और फिर वहाँ पर बीमारी करेंगे। अगर यह बीमारी बीज में उपस्थित है तो यह ऐसे जगह भी पहुँच सकती है जहाँ पर कभी बीमारी नहीं गई है और इस प्रकार से बीज के द्वारा यह बीमारी नए-नए जगह पर जाते रहती है। तीसरा है घास में। अगर इस साल अगर इस साल धान में बीमारी आई है तो धान के साथ ही कुछ ऐसे घासों में भी यह कवक उपस्थित होता है। फिर अगले सीज़न में या अगले साल जब हम धान लगाएंगे तो यह बीमारी घास से हमारे धानों में आ जाएगी। इसीलिए खेती से पहले हमें अच्छे से साफ सफाई करना बहुत ही आवश्यक है और यह रोग कारक मिट्टी में उपस्थित होता है। इसीलिए गर्मी के महीने में अगर हम गहरी जुताई करेंगे तो रोग कारक की संख्या कम होती है। साथियों, अब हम बात करते हैं यह बीमारी या रोग कारक कैसे फैलता है। तो यह फैलता है हवा के द्वारा, सिंचाई पानी के द्वारा और बारिश के साथ। इन सभी माध्यम से यह बीमारी एक खेत से दूसरे खेत में या फिर एक पौधे से दूसरे पौधे में फैलता है। साथियों, अब हम बात करते हैं इसके लिए अनुकूल परिस्थिति के बारे में। कोई भी बीमारी सभी अवस्थाओं में नहीं आती है। बीमारी को आने के लिए कुछ अनुकूल परिस्थितियों की आवश्यकता होती है, जैसे कि बयानवे प्रतिशत से ज़्यादा आर्द्रता, बदली वाला मौसम, हल्की बारिश, रात का कम तापमान लगभग 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान और ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन। इन सभी अवस्थाओं में यह बीमारी ज़्यादा मात्रा में आती है। साथियों, अब हम बात करते हैं कुछ ऐसी केमिकल दवाई के बारे में, रासायनिक दवाई के बारे में, जिसका उपयोग हम इस बीमारी के लिए कर सकते हैं। तो सबसे पहला है एजॉक्सीट्रोबिन और डाइफेनोकोनाजोल का कॉम्बिनेशन। इसका उपयोग आपको 200 सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से करना है। दूसरा केमिकल है प्रोपिकोनाजोल। इसका उपयोग 400 से 500 मिलीलीटर प्रति एकड़ करना है। तीसरा केमिकल है हेक्साकोनाजोल। 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ की दर से हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और चौथा केमिकल है टेबुकोनाजोल। इसका उपयोग हमें एक दशमलव पाँच एम एल प्रति लीटर की दर से करना है। और अगर एकड़ में बात करें तो लगभग 300 से 400 एम एल प्रति एकड़। तो साथियों, ये जो चार केमिकल हैं ये बहुत ही प्रभावी हैं और इनमें से किसी एक का भी उपयोग आप कर सकते हैं। और अगर यह बीमारी एक बार में कंट्रोल नहीं होता है तो हमें एक ही केमिकल को बार-बार स्प्रे नहीं करना है। अगर पहला केमिकल काम नहीं किया तो हमें दूसरा केमिकल को उपयोग करना है। तो इस प्रकार से दो अलग-अलग कॉम्बिनेशन में हमें उपयोग करना चाहिए। साथियों, अब हम बात करते हैं बीएलबी या बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट या जीवाणु झुलसन के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी लक्षण के बारे में। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो पत्ती है इसका बीच का भाग हरा है, लेकिन किनारे की पत्तियां इस प्रकार से भूरे होकर मर चुकी हैं और इसी के द्वारा हम पहचान सकते हैं कि यह बीएलबी या जीवाणु जनित झुलसन है या नहीं। इस बीमारी की शुरुआत पत्तियों के ऊपरी सिरे से होता है, जहां पर एक छिद्र होता है जिसे हाइड्रेथोड कहते हैं। यहाँ से एक्स्ट्रा पानी जो कि पौधे के अंदर उपस्थित होता है वह बाहर निकलता है और इसी छिद्र से ये रोग कारक जो कि एक बैक्टीरिया है वह अंदर घुसता है और अपनी संख्या को बढ़ाता है। जैसे जैसे बैक्टीरिया नीचे की तरफ बढ़ता है पत्तियां इस प्रकार से मरते जाती हैं और इस प्रकार से हमें ये पत्ती दिखाई देता है। ऐसा भी नहीं है कि केवल किनारे की पत्तियां मरती हैं, बीच की कोशिकाएं भी इस प्रकार से मर सकती हैं। और अगर हम इस प्रकार के बीमार पौधों को सवेरे देखेंगे, क्योंकि सवेरे के समय ओस रहता है, थोड़ी नमी ज़्यादा रहती है, इसीलिए हमें इस प्रकार से जो ओस की बूंद पत्तियों में उपस्थित होता है वह थोड़ा धुंधला दिखाई देता है, हल्का सा पीला दिखाई देता है। और ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें रोग कारक जो कि एक जीवाणु है वह यहाँ पर उपस्थित होता है और ऐसे ही करके यह रोग कारक पौधे से बाहर निकलता है और फिर दूसरी पत्तियों में, दूसरे पौधों में संक्रमण को फैलाता है। तो हम इसके द्वारा भी पहचान सकते हैं। तो साथियों, अब हम बात करते हैं इसके रोग कारक के बारे में। इसका जो रोग कारक है वह एक जीवाणु होता है और इसका नाम है जेंथोमोनास ओराइजी पैथोवर ओराइजी। साथियों, अब हम बात करते हैं रासायनिक दवाइयों के बारे में। इसके लिए हम उपयोग कर सकते हैं एंटीबायोटिक जिसका नाम है स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और साथ में हमें मिलाना है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड। एक हेक्टेयर के लिए हमें चाहिए स्ट्रेप्टोसाइक्लिन 150 ग्राम और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड सवा एक किलो। इन दोनों को अच्छे से मिला लेना है और फिर इसका स्प्रे करना है। स्प्रे के अलावा भी इससे हम सीड का ट्रीटमेंट या बीज का उपचार भी कर सकते हैं। ये जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड होता है ये अलग-अलग कंपनियों के द्वारा बनाया जाता है, जैसे कि धनुकोप या फिर सिंजेंटा का ब्लू कॉपर। और ये जो स्ट्रेप्टोसाइक्लिन होता है ये दो एंटीबायोटिक का मिक्सचर है। इसमें स्ट्रेप्टोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन होता है। इसके लिए केवल एक ही दवाई है, क्योंकि यह एक बैक्टीरिया है, जीवाणु है, तो इसके लिए हमें एंटीबायोटिक डालना बहुत ही आवश्यक है। साथियों, अब हम बात करते हैं ब्राउन स्पॉट या भूरा धब्बा रोग के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं इस रोग की लक्षण के बारे में। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पाएंगे, ये जो धान की पत्ती है इसमें बहुत सारे भूरे रंग के धब्बे बने हुए हैं और ये सभी लक्षण धान में भूरा धब्बा रोग के कारण हुआ है। इसमें जो धब्बे होते हैं वो अंडाकार होते हैं या फिर इस प्रकार से लंबाई में होते हैं और जो धब्बे हैं उनमें बीच का रंग हल्का भूरा या राख के रंग का होता है और जो धब्बे के किनारे का रंग है वह गहरा भूरा रंग का होता है। शुरुआत में ये जो धब्बे हैं इनका आकार छोटा होता है और धीरे-धीरे इनका आकार बढ़ने लगता है। ऐसे ही करते करते ये धब्बे पूरे पत्तियों में फैल जाते हैं, जिसके कारण से पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पाता है और फिर उत्पादन कम प्राप्त होता है। इस प्रकार के धब्बे दाने में भी बनते हैं और अगर हम इस प्रकार के दानों का उपयोग करते हैं तो ये बीमारी नए खेत में और नए जगह पर फैलते जाती है। तो साथियों, अब हम बात करते हैं रासायनिक दवाइयों के बारे में। हम थायरम, कैप्टान या कार्बेंडाजिम और मेनकोजेब, इन सभी का उपयोग कर सकते हैं बीज की उपचार के लिए। तो सबसे पहले हमें करना है बीज का उपचार, ताकि ऐसे रोग कारक जो कि बीज में उपस्थित हैं वे मर जाएं। और बीज की उपचार के लिए हमें तीन से चार ग्राम कवकनाशी लेना है प्रति किलो धान के बीज के लिए, अर्थात एक किलो धान के बीज में हमें तीन से चार ग्राम इनमें से किसी एक कवकनाशी को मिलाना है और इसके बाद ही हमें धान की बुआई करनी है। इसके बाद भी अगर बीमारी आती है तो हम इन कवकनाशी का उपयोग स्प्रेइंग के लिए भी कर सकते हैं और हम इसे पत्तों में स्प्रे कर सकते हैं। इसके लिए हम दो ग्राम प्रति लीटर की दर से इन रासायनिक दवाइयों को लेंगे। और अगर हम टंकी की बात करें तो प्रति टंकी जो कि पंद्रह से सोलह लीटर का होता है उसमें हमें तीस से चालीस ग्राम कवकनाशी को डालना है। इसके अलावा भी बहुत सारे रासायनिक दवाइयाँ हैं, जैसे कि एजॉक्सीट्रोबिन और डाइफेनोकोनाजोल का कॉम्बिनेशन। इसका उपयोग हमें दो सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से करना है। अगला केमिकल है प्रोपिकोनाजोल। इसका उपयोग हम चार सौ से पाँच सौ मिलीलीटर प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं।
और है मेटीरम, इसका उपयोग हमें तीन एम एल प्रति लीटर की दर से करना है। और हेक्साकोनाजोल, इसका उपयोग हमें एक एम एल प्रति लीटर की दर से करना है। साथियों, ये सभी रासायनिक दवाइयाँ बहुत ही अच्छी हैं, इनमें से किसी एक का भी उपयोग आप कर सकते हैं। साथियों, अब हम बात करते हैं स्टेम रॉट या तना में सड़न बीमारी के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं इस रोग की लक्षण के बारे में। जैसे कि इसका नाम है स्टेम रॉट, मतलब कि तना में सड़न। तो धान के तनों में इस प्रकार से भूरे या काले रंग के सड़न हमें दिखाई देता है। धीरे-धीरे यह सड़न ऊपर और नीचे की तरफ बढ़ता है, जिसके कारण से ऊपर के पौधे मरने लगते हैं। अगर हम समय पर इसका कंट्रोल ना करें तो यह बीमारी पूरे तने को सड़ा देती है और धीरे से हमारा पूरा पौधा मर जाता है। आप इन फोटो को देख सकते हैं, इसमें जितने भी पौधे हैं उसमें बुरी तरीके से तना सड़न आया हुआ है और ये छोटे-छोटे पौधे पूरी तरीके से मर चुके हैं। इस प्रकार से जब तना सड़न आ जाता है तो हमारा खेत कुछ इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं धान में कुछ-कुछ पौधे इस प्रकार से मर चुके हैं। साथियों, अब हम बात करते हैं तना सड़न के रोग कारक के बारे में। यह एक कवक से होता है और कवक का नाम है स्क्लेरोसियम ओराइजी। यह जो रोग कारक होता है वह इस प्रकार के बीमार पौधों में छोटे-छोटे सरसों के दानों के आकार का इस प्रकार की संरचना बनाते हैं और ये संरचना मिट्टी में चले जाता है। बाद में जब पौधा मर जाता है उस समय, उसके बाद यह मिट्टी में दो से लेकर दस साल तक उपस्थित हो सकता है और फिर अगली बार जब आप धान लगाएंगे तो फिर से यह अटैक करेगा और इस प्रकार से धीरे-धीरे यह अपनी संख्या को भी बढ़ाता है और बीमारी से नुकसान हर साल धीरे-धीरे बढ़ने लगता है। साथियों, इसके लिए आप एजॉक्सीट्रोबिन और डाइफेनाकोनाजोल का स्प्रे कर सकते हैं। इसे आपको उपयोग करना है 200 एम एल प्रति एकड़। इसके अलावा आप स्प्रे कर सकते हैं प्रोपिकोनाजोल और हेक्साकोनाजोल। प्रोपिकोनाजोल को आपको 400 से 500 एम एल प्रति एकड़ स्प्रे करना है और हेक्साकोनाजोल को 200 से 250 एम एल प्रति एकड़। ये जो बताया गया है यह केमिकल का नाम है और अलग-अलग कंपनियां अलग-अलग नाम से इन्हें बेचती है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं और इस प्रकार से अगर बीमारी आती है तो आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि शीथ ब्लाइट, यह बीमारी भी धान में आती है, लेकिन यह राइजोक्टोनिया सोलेनी नाम के कवक से आती है और इसके जो लक्षण होते हैं वो कुछ अलग होते हैं। इसमें इस प्रकार से लंबे लंबे धब्बे बनते हैं और धब्बों में जो बीच का भाग होता है उसका रंग सफ़ेद या हल्का भूरा होता है और किनारे का रंग हल्का या गाढ़ा भूरा हो सकता है। यह बीमारी भी फिर ऊपर और नीचे की तरफ फैलती है, जिसके कारण से पौधा कमज़ोर हो जाता है और उत्पादन कम हो जाता है। इसके अलावा भी शीथ रॉट, यह भी एक बीमारी है। यह भी इस प्रकार से भूरे या काले रंग का धब्बा बनाता है, लेकिन इसमें सड़न हो जाता है। लेकिन जो सड़न होता है ये इस प्रकार की पत्तियों में होता है। ऐसी पत्ती जो कि तने को लपेटी रहती है, जिसे हम शीथ या पर्णच्छद कहते हैं, इसमें आता है। इसके कारण भी नुकसान बहुत ज़्यादा होता है और इन तीनों बीमारियों की पहचान हमें अच्छे से आना चाहिए, तभी जाके हम इसका मैनेजमेंट सही समय में और अच्छे से कर पाएंगे। साथियों, अब हम बात करते हैं शीथ ब्लाइट के बारे में। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि यह शीथ क्या होता है। जो पत्तियां होती हैं उसका कुछ भाग तने को घेरे रहता है और आधा से ज़्यादा भाग इस प्रकार से हवा में होता है, इसे हम पत्ती कहते हैं। लेकिन पत्ती का वह भाग जो कि तने में लपेटा रहता है, लपेटाया हुआ रहता है, उसे हम कहते हैं शीथ। और इसमें एक कवक का अटैक होता है और कवक का नाम है राइजोक्टोनिया सोलेनी, जिसके कारण से हमें इस प्रकार के धब्बे का लक्षण पौधों पे दिखाई देता है। साथियों, ये जो धब्बे होते हैं ये लंबाई में ज़्यादा होते हैं और इनके जो बीच का भाग होता है उसका रंग अलग होता है, थोड़ा सफ़ेद या राख के समान होता है, और जो किनारे होते हैं उसका रंग हल्का भूरा या गाढ़ा भूरा होता है। ज़्यादातर ऐसे देखा गया है कि ये जो बीमारी है ऐसे भाग से शुरू होती है जहाँ पर पानी टच किया रहता है, यहाँ से बीमारी शुरू होती है, उसके बाद यह ऊपर और नीचे की तरफ फैलती है। जैसे जैसे यह ऊपर की तरफ फैलती है पौधे में पोषण कम होने लगता है, जिसके कारण से पौधा मरने लगता है। और इसके जो रोग कारक होते हैं वे पानी के द्वारा ही एक जगह से दूसरे जगह में फैलते हैं। तो साथियों, अब हम बात करते हैं ऐसी रासायनिक दवाइयों के बारे में जिसका उपयोग हम इस बीमारी के लिए कर सकते हैं। तो साथियों, सबसे पहली दवाई है पेंसाइक्यूरोन। इसका उपयोग आपको 200 ml प्रति एकड़ की दर से करना है। दूसरी दवाई है एजॉक्सीट्रोबिन और डाइफेनोकोनाजोल का कॉम्बिनेशन। इसका उपयोग आपको 150 ml प्रति एकड़ की दर से करना है। तीसरी दवाई है एजॉक्सीट्रोबिन और टेबुकोनाजोल का कॉम्बिनेशन। इसका उपयोग आपको 300 ml प्रति एकड़ की दर से करना है। अगली दवाई है वेलिडामाइसिन। यह एक एंटीबायोटिक है और इसका उपयोग हमें 600 से 800 ml प्रति एकड़ की दर से करना है। इसके अलावा हम स्प्रे कर सकते हैं एजॉक्सीट्रोबिन 200 ml प्रति एकड़ की दर से या फिर प्रोपिकोनाजोल 400 से 500 ml प्रति एकड़ की दर से। टेबुकोनाजोल और ट्राइफ्लॉक्सीट्रोबिन का कॉम्बिनेशन, इसका उपयोग 160 से 200 ग्राम प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। टेबुकोनाजोल इसका 250 से 300 ml प्रति लीटर की दर से, हेक्साकोनाजोल और वेलिडामाइसिन का कॉम्बिनेशन, इसका उपयोग 2 ml प्रति लीटर की दर से, क्रिसॉक्सिम मेथाइल और हेक्साकोनाजोल का कॉम्बिनेशन, इसका उपयोग 1 ml प्रति लीटर की दर से, पिकॉक्सीट्रोबिन और प्रोपिकोनाजोल का कॉम्बिनेशन, इसका 2 ml प्रति लीटर की दर से, प्रोपिकोनाजोल और डाइफेनाकोनाजोल का कॉम्बिनेशन, इसका 1.5 ml प्रति लीटर की दर से, और लिस्ट की आखिरी दवाई है टेबुकोनाजोल और ट्राइफ्लॉक्सीट्रोबिन का कॉम्बिनेशन, इसका 0.4 ml प्रति लीटर की दर से। जो यह दवाई है नेटिवो के नाम से बिकती है, जो कि बायर कंपनी द्वारा बनाई जाती है। यह सबसे अच्छी है लेकिन महंगी भी है। तो साथियों, बताए गए किसी भी रासायनिक दवाई का उपयोग आप इस बीमारी के लिए कर सकते हैं। ये सभी इफ़ेक्टिव हैं, बहुत ही अच्छे हैं। साथियों, अब हम बात करते हैं शीथ रॉट के बारे में। इस रोग के लक्षण हमें कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। ये जो शीथ है, पत्ती का वह भाग जो तने को लपेटे रहता है, वहाँ पर कवक का इन्फेक्शन हो जाता है और फिर हमें इस प्रकार से भूरे रंग के धब्बे दिखाई देते हैं और यह भूरा धब्बा समय के साथ ऊपर और नीचे की तरफ बढ़ता है और जब बालियां आती हैं उस समय भी यह बालियों में अटैक करता है, बालियों में इन्फेक्शन करता है और यहाँ की पूरी बालियाँ मर जाती हैं, इसमें दाने नहीं भरते और नुकसान ज़्यादा होता है। आप इन धान के पौधों को देखिए, इन सभी में कवक का इन्फेक्शन हुआ है, जिसके कारण से हमें शीत रॉट का लक्षण दिखाई दे रहा है। इस प्रकार से इस रोग के कारण बालियों में भी इन्फेक्शन होता है और यह भी भूरे रंग के हो जाते हैं और ये दाने कभी भर नहीं पाते, जिसके कारण से हमें नुकसान ज़्यादा होता है। साथियों, अब हम बात करते हैं रासायनिक दवाइयों के बारे में। हम स्प्रे कर सकते हैं टेबुकोनाजोल और ट्राइफ्लॉक्सीट्रोबिन का कॉम्बिनेशन 160 से 200 ग्राम प्रति एकड़ की दर से, या फिर टेबुकोनाजोल 250 से 300 ml प्रति एकड़ की दर से और एजॉक्सीट्रोबिन 200 ml प्रति एकड़ की दर से और प्रोपिकोनाजोल 400 से 500 ml प्रति एकड़ की दर से। इसके अलावा भी हम दो केमिकल का और स्प्रे कर सकते हैं, वो है हेक्साकोनाजोल एक एम एल प्रति लीटर की दर से और फ्लूबेंडियामाइड और हेक्साकोनाजोल का कॉम्बिनेशन दो एम एल प्रति एकड़ की दर से। साथियों, आप इन केमिकल में से किसी भी केमिकल का स्प्रे कर सकते हैं। सभी केमिकल बहुत ही प्रभावी हैं और बहुत ही अच्छे हैं। साथियों, अब हम बात करते हैं टुंगरो बीमारी के बारे में। टुंगरो का मतलब होता है कम विकास। इस बीमारी के कारण धान के पौधों का विकास रुक जाता है, इसीलिए इसे टुंगरो कहते हैं। तो साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस रोग की लक्षण के बारे में। यह रोग वायरस के कारण होता है और इसमें पत्ते इस प्रकार से पीले या नारंगी रंग के हो जाते हैं और ये जो पीलापन है वह पत्ती की ऊपरी भाग से शुरू होता है और फिर यह नीचे की तरफ बढ़ता है। धीरे धीरे करके सभी पत्तियां पीली हो जाती हैं और इनमें विकास रुक जाता है। अगर हम इस प्रकार के प्रभावित पौधों के आसपास देखेंगे तो हमें इस प्रकार के kide भी दिखाई देते हैं। ये जो हरा फुदका होता है, ग्रीन लीफ हॉपर, इसी के कारण वायरस एक पौधे से दूसरे पौधे में या फिर एक खेत से दूसरे खेत में फैलता है। तो ये जो कीट हैं ये इसके वाहक होते हैं। धान के पौधों में हमें कुछ इस प्रकार से लक्षण दिखाई देता है, जैसे कि बीमारी से प्रभावित पौधा बौना रह जाता है और इसमें कम कल्ले निकलते हैं। धान की पत्तियां पीली या नारंगी पीले रंग के हो जाती हैं और उनमें भूरे रंग के धब्बे भी उपस्थित हो सकते हैं। ये जो पीलापन है पत्ती की नोक से शुरू होता है, उसके बाद यह नीचे की तरफ बढ़ना शुरू करता है। इस प्रकार के जो पौधे होते हैं उनमें फूल नहीं आता है और अगर आता भी है तो देर से आता है और इनमें फूलों का साइज़ या पुष्पगुच्छ का साइज़ छोटा रह जाता है। और अगर यह इन्फेक्शन लेट में होता है तो दाने नहीं भर पाते हैं या फिर आंशिक रूप से भरे होते हैं। और यह जो वायरस है यह शुरू से लेके आखिरी तक धान के जीवन चक्र में कभी भी इन्फेक्शन कर सकता है। ये जो वायरस होते हैं वे दो तरह के होते हैं। एक जो वायरस होता है वह इस प्रकार से लंबा होता है और दूसरा वायरस इस प्रकार से गोल गोल होता है। ये दोनों वायरस मिलकर पौधे में इन्फेक्शन करते हैं और पौधे में बीमारी लाते हैं। तो साथियों, अब हम बात करते हैं ऐसी रासायनिक दवाइयों के बारे में जिसका उपयोग हमें टुंगरो वायरस या टुंगरो बीमारी की मैनेजमेंट के लिए करना चाहिए। जैसा कि यह बीमारी कीट के द्वारा एक पौधे से दूसरे पौधे में फैलता है, इसीलिए जो हमारा टारगेट होता है वह कीट होता है। हमें कीट की संख्या को कम करना है या फिर पूरी तरीके से ख़त्म करना है। अगर हमारे खेत में कीट ख़त्म हो जाएंगे तो यह बीमारी नहीं फैलेगी। और क्योंकि यह एक वायरस से होती है तो ऐसा कोई दवाई नहीं है जो केवल वायरस को ही मारे, इसीलिए हमें इंसेक्ट में या फिर कीट में ही फोकस करना है। तो इसके लिए हम डाल सकते हैं थियामेथोक्सेम जीरो दशमलव दो ग्राम प्रति लीटर की दर से इस्तेमाल करना है और यह अलग-अलग नाम से बाज़ार में उपलब्ध है, क्योंकि थियामेथोक्सेम एक केमिकल का नाम है और यह अलग-अलग ट्रेड नाम से बिकता है। आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इन सभी लिस्ट को पढ़ सकते हैं। इसके अलावा हम डाल सकते हैं फिप्रोनिल पाँच से सात किलो प्रति एकड़ की दर से, एसीफेट जीरो दशमलव सात पाँच से एक दशमलव पाँच ग्राम प्रति लीटर की दर से, बाईफेंथ्रिन टेन परसेंट ई सी एक एम एल प्रति लीटर की दर से, ये भी बहुत अच्छी अच्छी कंपनियों के द्वारा बनाया जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। बुप्रोफेजिन पच्चीस परसेंट एस सी दो एम एल प्रति लीटर की दर से, लेमडा साइहेलोथ्रिन एक एम एल प्रति लीटर की दर से, मोनोक्रोटोफॉस दो एम एल प्रति लीटर की दर से। इन सभी केमिकल का उपयोग हम कीट को कंट्रोल करने के लिए कर सकते हैं। अगर हम कीट को कंट्रोल कर लेंगे तो यह बीमारी नहीं फैलेगी। आप इनमें से किसी भी एक या दो का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों, अब हम बात करते हैं खैरा बीमारी के बारे में। ये जो खैरा है यह एक जगह का नाम है और सबसे पहले इस बीमारी को खैरा नाम की जगह में देखा गया था, इसीलिए इसका नाम पड़ गया है खैरा डिजीज़ या खैरा बीमारी। तो साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं खैरा रोग की लक्षण के बारे में। इस रोग के लक्षण कुछ इस प्रकार से दिखाई देते हैं। धान के पत्तियों में इस प्रकार के भूरे रंग के धब्बे बन जाते हैं और इन धब्बों का साइज़ बहुत ही छोटा होता है जब यह शुरू में होता है। उसके बाद धब्बों का आकार धीरे-धीरे बढ़ने लगता है और इस भूरे रंग के धब्बे के चारों तरफ की कोशिकाएं पीली पड़ने लगती हैं। ये जो धब्बे होते हैं इनकी शुरुआत पत्ती के आधार से होती है और इनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है और ये धब्बे शुरुआत में रोपाई के 10 से 15 दिन के अंदर ही दिखाई देने लगते हैं। उस समय पौधा बहुत ही छोटा होता है। उसके बाद उनमें जो धब्बे होते हैं वे आपस में मिलकर बड़ा धब्बा बनाते हैं और जो पूरी पत्ती है वह कांस के रंग में बदल जाती है और फिर फाइनली वह पत्ती सूख जाती है और मर जाती है। साथ ही साथ जड़ का भी विकास अच्छे से नहीं हो पाता है। अगर हम इस प्रकार के प्रभावित पौधों को उखाड़ कर देखेंगे तो हमें बहुत ही छोटे-छोटे जड़ दिखाई देंगे और जब हम उखाड़ेंगे तो ही बहुत सारे जड़ टूट जाएंगे क्योंकि वे कमज़ोर होते हैं। और जो इस प्रकार के जो पौधे होते हैं वे बौने रह जाते हैं और उनमें विकास बहुत ही कम होता है। आप इन लक्षण को भी देख सकते हैं। जो खैरा डिजीज़ है, खैरा रोग है, उसके लक्षण इस प्रकार से दिखाई देते हैं और खेतों में हमें इस प्रकार से पीलापन भी दिखाई देता है। आप देख सकते हैं ये जो पौधे हैं बहुत ही छोटे-छोटे हैं और यह बीमारी किसी कवक से नहीं होती है, किसी जीवाणु से नहीं होती है, किसी वायरस से नहीं होती है, बल्कि यह होती है एक सूक्ष्म पोषक तत्व की कमी से और उसका नाम है जस्ता या जिंक। अगर हमारे खेत में जस्ते की कमी है तो यह लक्षण हमें दिखाई देगा और ज़्यादातर भारत की भूमियों में जिंक की कमी है, इसीलिए यह लक्षण आपको सभी क्षेत्रों में मिल जाएगा। लेकिन साथियों, इसका मैनेजमेंट और प्रबंधन भी आसान है। हमें अपने खेत में जिंक या जस्ते को डालना है तो हम जिंक सल्फेट का 15 से 25 किलो प्रति हेक्टेयर की दर से खेत की तैयारी के समय भी डाल सकते हैं, या फिर 2 किलो जिंक सल्फेट और 1 किलो चूना का मिक्सचर इसे हम एक एकड़ में स्प्रे भी कर सकते हैं या फिर जीरो दशमलव पाँच परसेंट जिंक सल्फेट और जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट चूने का जो कॉम्बिनेशन आता है, दवाई आती है, इसका भी हम स्प्रे कर सकते हैं। साथ ही साथ माइक्रो जिंक या फिर जिंक मोनोहाइड्रेट, इनका हम स्प्रे कर सकते हैं। और यह इस प्रकार से अलग अलग कंपनियों के द्वारा अलग अलग नाम से बाज़ार में मिलता है, जैसे कि जिंकोस थर्टी थ्री या फिर जिंकोविट थर्टी थ्री परसेंट। इसमें आप देख सकते हैं इसमें जिंक है तैंतीस परसेंट, सल्फर है पंद्रह परसेंट और इसका उपयोग हमें खेतों में करना होता है। तो साथियों, अब हम बात करते हैं इसके लिए समन्वित प्रबंधन के बारे में। ऐसे कौन-कौन से उपाय हैं जिनमें हम बिना रासायनिक दवाई का उपयोग किए इस बीमारी के प्रकोप को कम करने के लिए कर सकते हैं, जैसे कि रोग प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग करना। आपके आसपास कुछ ऐसी रोग प्रतिरोधी किस्में होंगी जिसमें झुलसन रोग नहीं आता होगा, तो आपको इस प्रकार से रोग प्रतिरोधी किस्मों को चुनना है और उसकी खेती करनी है। अगर यह बीमारी ज़्यादा मात्रा में आती है और ज़्यादा परेशान करती है आपको, तब। दूसरा है बीज का उपचार। हमें मेनकोजेब जैसे केमिकल का उपयोग करना चाहिए और उससे हमें बीज का उपचार करना चाहिए। तीसरा है साफ सफाई। हमारे खेत में हमेशा साफ सफाई बनाए रखना है। जो भी आसपास में घास वगैरह है उसे हटा देना चाहिए, क्योंकि इस बीमारी के रोग कारक इन सभी घास फूस में भी अपना डेरा जमाते हैं और अपनी संख्या को बढ़ाते हैं। तीसरा है गर्मी में खेत की गहरी जुताई करना। ऐसा करने से ज़मीन का तापमान बढ़ता है और इसमें उपस्थित रोग कारक मरने लगते हैं। अगला है कार्बनिक खाद का ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में उपयोग करना। अगर हम ज़्यादा मात्रा में कार्बनिक खाद का उपयोग करते हैं तो इस रोग कारक के लिए जो भी प्राकृतिक शत्रु होते हैं, जो एक सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया और कवक, इनकी संख्या बढ़ती है। इसीलिए हमें ज़्यादा मात्रा में कार्बनिक खाद का उपयोग करना चाहिए। अगला है ट्राइकोडर्मा या सूडोमोनास, इन दोनों का उपयोग करना। ट्राइकोडर्मा एक कवक है और सूडोमोनास एक बैक्टीरिया है। अगर हम इसका उपयोग करते हैं तो ये रोग कारक को मारते हैं। ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का उपयोग आप अलग-अलग अवस्थाओं में कर सकते हैं, जैसे इनके द्वारा हम बीज का उपचार कर सकते हैं, साथ ही साथ इससे हम थरहा उपचार या जड़ों का उपचार कर सकते हैं, या फिर इसका हम स्प्रे कर सकते हैं और इसे हम गोबर की खाद में मल्टीप्लाई करके इनकी संख्या को बढ़ाकर अपने खेतों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको जानना है कि ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का इस्तेमाल कैसे करते हैं तो इसके लिए बहुत सारे वीडियो आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा और इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां पर भी जाकर इसे देख सकते हैं। तो साथियों, ये थी जानकारी धान में झुलसा रोग के बारे में। यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।